Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains, एक ऐसा चैनल जहां पे आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करवाई जाती है, वो भी क्वालिटी के साथ। इतना ही नहीं, अगर आप स्टेट बोर्ड पढ़ना चाहते हैं तो भी पढ़ सकते हैं Magnet Brains हिंदी पर, जहां पर आपको UP board, Bihar board, state board में राजस्थान बोर्ड भी पढ़ाया जाता है। इसके अलावा अगर आपको नोट्स चाहिए या बुक्स चाहिए तो वो भी मिल जाएंगी, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। मेरा नाम है खुशी, पढ़ाती हूँ आपको क्लास 1 टू 5 EVS यानी कि Environmental Studies. तो आज की जो क्लास है क्लास 5th स्टूडेंट्स के लिए, उसमें हम उनका chapter नंबर 1 super senses जो है वो कवर कर रहे हैं। पिछली कई क्लासेस में हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं, बहुत सारी, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट सेंसेस एनिमल्स में कैसी होती है, हम इसमें Super Senses में पढ़ रहे हैं, बट Super Senses किसकी पढ़ रहे हैं, एनिमल्स की पढ़ रहे हैं, क्योंकि अब हम क्लास 4 तक इतने समझदार हो जाते हैं कि हमें ये पता होता है कि हमारी सेंसेस क्या है, वो कैसे वर्क करती हैं। ये हम प्रीवियस चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं। पर अब हमने फिफ्थ में क्या किया, थोड़ा सा पढ़ा, एक लेवल अप पढ़ा। क्या पढ़ा कि एनिमल में जो सेंसेस हैं वो कैसे काम करती हैं, एनिमल की क्या कोई सेंसेस हमसे ज़्यादा सुपर होती हैं, तो दैट्स कॉल्ड Super Senses. तो वही सारी चीज़ें पढ़ी हैं। लास्ट क्लास में हमने कुछ चीज़ें जो कवर की हैं वो हम देखते हैं कि हमने कवर किया सबसे पहले तो बर्ड्स के बारे में क्या क्या चीज़ें कवर की कि उनकी आईज कैसी होती हैं, कैसी होती है, स्मॉल होती है, और कैसी होती है, either side of the, either side of the, of the head. और क्या पढ़ा, सिर्फ हमने पढ़ा था कि एक ही बर्ड हमने देखी थी जिसकी आईज जो है फ्रंट में होती है, और भी होंगी एक आध दो, बट ज़्यादातर आईज जो है, बर्ड्स जो है उनकी आईज कहाँ होती हैं, either side of their head होती हैं, ठीक है। तो हमने पढ़ा either side of the head होती है, और क्या होती है, छोटी होती है, वेरी स्मॉल इन साइज, और क्या होती है, ज़्यादा मूव नहीं कर पाती हैं। मतलब अगर हमें कुछ देखना होगा उन बर्ड्स को तो तुरंत अपनी नेक मूव करेंगी, और हम अपनी आईज को भी मूव कर सकते हैं। ये कुछ चीज़ें मैंने बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स के साथ आपको ऑलरेडी पिछले क्लास में पढ़ा दी है। अब हम इस क्लास में उसी के आगे पढ़ेंगे, वही चैप्टर कंटिन्यू करेंगे और वही पेज नंबर कंटिन्यू करेंगे। हमने पिछले क्लास में भी पेज नंबर 6 पे ही स्टार्ट किया था और 6 पे ही एंड किया था, वही हम चैप्टर को कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है।
चलो अब इसमें आपको हम देखेंगे कि क्या चीज़ें दी हैं। देखो यहाँ से कंटिन्यू कर रहे हैं पेज में, मैं एक बार बता देती हूँ ये वाले टॉपिक से। Look with one or both eyes, looking with one or both of your eyes. आपके पास कितनी आईज हैं जल्दी बताओ, कितनी आईज थी? दो थी। कितनी थी? बिल्कुल दो। तो दो आईज में से हम दोनों का यूज करते हैं, दोनों का ही करते हो ना। अब अगर आप एक आई का यूज करो तो कैसे करोगे? एक आई पे ऐसे हाथ रख लोगे, ठीक है। अब मैंने हाथ रख लिया, बिल्कुल I am not doing any cheating. तो जल्दी से ये हाथ लो और एक आंख पे रख लो, कोई चीटिंग नहीं करनी है, प्रॉपरली रखना। अब इस आंख से आपको कुछ नहीं दिख रहा, पर क्या मैं दिख रही हूँ? दिख रही हूँ, है ना, मुझे भी सब चीज़ें दिख रही हैं। तो हमें एक आंख से भी काफ़ी कुछ दिखता है, पर कहाँ से नहीं दिखेगा। अब यहाँ का एरिया आपको एक तरफ का नहीं दिखेगा। अगर यहाँ पे आपकी मम्मा खड़े हुई हैं, मम्मा को बोलो यहाँ आके खड़े हो जाए, तो फिर भी आपको मम्मा नहीं दिखेंगे जब तक आप ऐसे मुंह नहीं मोड़ोगे। तो यही चीज़ हमने देखी कि अगर हम एक आंख पे हाथ रख लेंगे, प्रॉपरली हाथ रख लेंगे, तो हमें बिल्कुल साइड की चीज़ें नहीं दिखेंगी, बट काफ़ी सारा एरिया दिखेगा। तो एक आंख से क्या होता है, हमें कम एरिया दिखता है, पर अगर हम दोनों आंख खुली रखते हैं तो हमें काफ़ी सारा एरिया दिखेगा, ठीक है। अब हम कैसे पता चलेगा, एक यहाँ पे पकड़ो एक पेंसिल, जल्दी से हाथ से पकड़ो पेंसिल, ये पेंसिल अभी आपको दिख रही होगी, मूव करो पेंसिल को, दिख रही है? बिल्कुल दिख रही है। अब ये वाले हाथ से ये वाली आईज क्लोज कर लो, अब मूव करो पेंसिल को हैंड से, क्या ये पेंसिल दिख रही है? गिव मी your answer, क्या ये पेंसिल दिख रही है? No. So your answer is no. तो हमें इससे ही समझ में आ गया कि हम जब आंखों से, दोनों आंखों से देखते हैं तो हमें ज़्यादा बड़ा एरिया दिखता है, और एक आंख अगर क्लोज कर ले तो हमें कम एरिया दिखता है, ठीक है। तो क्या लिखा है यहाँ पे, क्लोज your right आई और cover it with your hand, जो अभी हमने करा। Tell your friends to stand to your right at some distance. आप अपने फ्रेंड को बोलो कि वो एक दूसरे डिस्टेंस पे थोड़ा खड़े हो जाए। देखो ये एक्टिविटी आप कर सकते हो घर में, एक बार और ट्राई करो, क्योंकि मैं, मैं जो एक्टिविटी करा सकती थी पेंसिल वाली वो मैं ऑलरेडी करा चुकी हूँ, और जो बात आपको समझानी थी वो आप समझ चुके हो, ठीक है। पर ये एक्टिविटी भी आप कर सकते हो, सिंपल एक्टिविटी है। फ्रेंड को या मम्मा को बोलो कि आपके जिस तरफ की आंखें आपने बंद करी, जैसे पेंसिल वाला किया था, पेंसिल की जगह पे मम्मा को खड़ा करना और क्या बोलना, मम्मा मुझे हाय बोलो, तो आपको क्या मम्मा दिख रही हैं। And ask him to do some action, wave hand, shake hand. तो ये एक्शंस आप करके बोलो कि मम्मा ये एक्शंस करो, तो जब वो करेंगी तो आपको देखना है कि वो दिख रहे हैं कि नहीं, तो नहीं दिखेंगे। जैसे हमें पेंसिल मूव होते हुए नहीं दिखी थी, वैसे ही मम्मा भी हाथ हिलाते हुए नहीं दिखेंगी, ठीक है।
Then could you see your friend's action without moving your neck? क्या नेक को विदाउट मूव करे, जैसे ये पेंसिल है, ये नहीं दिख रही थी बट मैं नेक मूव करूंगी तो मुझे दिख रही है, तो विदाउट नेक को मूव करे क्या दिखेगी? नहीं दिखेंगी। क्या मम्मा दिखेंगी? नहीं दिखेंगी। क्या फ्रेंड दिखेगा? नहीं दिखेगा। स्टूडेंट्स विदाउट नेक को मूव करे आपको नहीं दिखेगा। तो what will your answer be? I could not see my friend's action without moving my neck. मैं बिना नेक को मूव करे अपने फ्रेंड का एक्शन नहीं देख सकता या देख सकती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Now try to look at your friend's action with both your eyes open but without moving your neck. अब हमने देखा था कि जब हम यहाँ पेंसिल मूव कर रहे थे तो यहाँ मुझे नेक मूव करने की जरूरत नहीं है। आप भी करो, फटाफट से पेंसिल उठाओ और ऐसे ऐसे मूव करो। तो जब मैं ये मूव कर रहे हो तो अभी दिख रही है पेंसिल? यस। क्या नेक मूव करी? नहीं, हम और आप एक दूसरे को देख रहे हैं तो नेक मूव नहीं कर रहे हैं, बट फिर भी हमें ये पेंसिल मूव होते हुए दिख रही है। तो जब दोनों आईज ओपन है तो हमें आराम से पेंसिल मूव होते हुए दिख रही है, बट एक आईज क्लोज के साथ नहीं दिख रही है, उसमें हमें नेक को मूव करना पड़ा। ठीक है, तो आंसर क्या होगा? I could see my friend's action now. मैं देख सकती हूँ या देख सकता हूँ। सो, आपको आंसर्स लिखने हैं। I could see my friend's actions now. जब हम अपनी दोनों आईज को ओपन रखते हैं, जब हम अपनी दोनों आईज को ओपन रखते हैं तो हमें आराम से अब एक्शन दिख रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? What was the difference on looking with one or both eyes? क्या डिफरेंस होता है एक और दोनों आंख से देखने में? तो मैंने पहले भी बताया था, जब हम दोनों आंखों से देख रहे हैं तो हमें ज़्यादा बड़ा एरिया दिखता है। जब हम दोनों आंखों से देखते हैं तो हमें ज़्यादा बड़ा एरिया दिखता है, पर जब हम एक आंख को क्लोज करके देखते हैं तो हमें एरिया जो है लिमिटेड या बोले कम दिखता है। ठीक है, जब हम दोनों आंखों से देखते हैं तो हमें एरिया ज़्यादा बड़ा दिखता है, और जब हम एक आंख से देखते हैं तो हमें एरिया जो है वो लिमिटेड दिखता है। ठीक है, तो आंसर कैसे लिखना है students? I can see, I can see a wider area, I can see a wider area. Wider यानी चौड़ा, वाइडर यानी चौड़ा, बड़ा, चौड़ा एरिया। ठीक है, चौड़ा, इसको बड़ा भी लिख सकते हो। With both eyes as compared to with one eye. ठीक है, and I can see better with my both eyes open. Of course आप दोनों आंखें, आपके पास दोनों आंख क्यों दी हैं गॉड ने आपको टू आईज क्यों दी है? क्योंकि आप अच्छे से देख सको। और अगर एक आंख उसमें से जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको ज़्यादा चीज़ें नहीं दिखेंगी, ज़्यादा अच्छे से नहीं दिखेगा। तो I can see better with my both eyes open. मैं ज़्यादा अच्छा कैसे देख सकते हैं? दोनों आंख ओपन करके। So I can see a wider area with both eyes as compare to with one eye. ठीक है, कंपेयर्ड का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? जिस बच्चों को नहीं पता हो, कंपेयर्ड का मतलब होता है तुलना।
तुलना करना, कंपेयर करना, दो चीज़ों को जब हम तुलना करते हैं उनका कंपैरिजन करते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है अब आपको पेज टर्न करना है, आपको पेज जो है टर्न करना है और आप आ जाओगे पेज नंबर सेवन पर। किस पे आ जाओगे? पेज नंबर सेवन। तो open your page number seven, ठीक है। अब क्या करना है आपको? Now toss a small ball. Toss पता है क्या होता है? कभी क्रिकेट देखा है ना, क्रिकेट में क्या होता है? सबसे पहले टॉस होता है, ठीक है, कॉइन को उछालते हैं एंड there is head और टेल, और जिसका बोला वही चीज आ जाती है वो जीत जाता है। तो उनने क्या बोला है? Now toss a small ball और a coin and try to catch it. अब जैसे ही आप ऊपर उछालोगे और उसको क्या करना है, आपको कैच करना है। क्या करना है? कैच करना है। Try this with your both eyes open, और इसको पहले ट्राई करो टू आईज ओपन के साथ। Then close one eye and try to catch it. When when was it easier to catch? <laughs> Of course एक आंख बंद कर लोगे तो डिफिकल्ट होगा कैच करने के लिए कि नहीं होगा? होगा। और दोनों आंख ओपन रहेंगी तो, क्योंकि हमने पढ़ा है कि वाइडर एरिया, बड़ा एरिया में ओपन दिखता है जब हम दोनों आईज से कैच करते हैं, और हमने देखा भी। तो जब दोनों आईज ओपन रहेंगी तो आप इजीली कैच कर पाओगे, और जब एक आंख क्लोज रहेगी तो एरिया ही कम हो गया तो आप इजीली कैच नहीं कर पाओगे। तो क्या आंसर लिखोगे कि it was easier to catch the ball with both eyes open. Simple है, बॉल बोलो या कॉइन बोलो, इजीली कैच तब हो सकता है जब आपकी दोनों आईज क्या हो, दोनों आईज ओपन हो, बोथ यानी दोनों, ठीक है। चलो ये भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Imagine how it would be to have your eyes in place of your ears. सोचो अगर ईयर्स की जगह पे, ईयर्स की जगह पे अगर आपकी आईज होती तो क्या होता? इमेजिन करो क्या होता। तो आपकी आईज भी किसकी तरह होती? हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा था कि बर्ड्स की आईज कैसे होती है, हेड के एक साइड होती है एक आंख, दूसरे साइड होती है दूसरी आंख। तो आपकी आईज भी कैसे हो जाती है? सिमिलर टू बर्ड्स हो जाती। What would you be able to do then and which you cannot do now? आप फिर क्या कर पाते जब आपकी आंख ईयर्स की जगह पे होती, तो आप इधर की प्रॉपर चीज़ों पे फोकस कर पाते और इधर की भी, और दोनों ही जगह, एक ही टाइम पे दोनों जगहों की चीज़ों पे प्रॉपर फोकस कर पाते। अब ये क्या होता है कि आप एक एरिया देख सकते हो, पर यहाँ की चीज़ आपको, जैसे ये वाला हाथ मैंने पहले भी बताया था कि मुझे नहीं दिख रहा है, पर अगर मेरी आईज यहाँ होती तो यहाँ की चीज़ें भी इजीली देख लेती और यहाँ की चीज़ें भी, वो भी एक ही टाइम पे। तो कैसे लिखोगे इस आंसर को?
If there were eyes on the side of my head, I could see on my left and right without moving my neck. और आप लेफ्ट राइट को, जैसे ये मेरे हैंड्स हैं, ये मैं इजीली देख सकती हूँ, वो भी नेक को बिना मूव करे और एक ही टाइम पर। Okay, so if there were eyes on the sides of my head, I could see left and right without moving my neck. ठीक है, आंसर्स आप लोग लिख रहे हैं, नोटबुक्स में लिखते हुए चलना है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्या है। Some birds like kites, eagles, vultures can see four times as far as we can. कुछ बर्ड्स के नाम लिए हैं यहाँ पे, देखो बर्ड्स हैं ये सारे, काइट्स, ईगल्स, वल्चर्स, ये सारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की क्या है, बर्ड्स हैं। कुछ भी नया चीज़ पढ़ने को मिले, नई चीज़ सीखने को मिले, जैसे हम यूजुअली बर्ड्स का नाम बोलते हैं तो क्या बोलेंगे, पिजन, पैरट, पिकॉक, क्रो, ये बहुत सिंपल नाम है। कभी कभी बोला करो वल्चर्स, ईगल्स, काइट्स, ये न्यू अच्छे नेम्स हैं बर्ड्स के। आप कभी मैम बोले एग्जाम्पल दो बर्ड्स के या कोई और भी बोले तो सारे बच्चे क्या बोलेंगे, पैरेट, ईगल, पैरेट बोलेंगे, ईगल भी नहीं बोलते हैं। पर आप बोलो उसमें ईगल्स बोलो, वल्चर्स बोलो, ठीक है। तो ये क्या होता है, can see four times as far as we can, ये हमसे चौगुना अच्छा तरीके से देख सकती है, यानी इनकी कौन सी चीज अच्छी है, सेंस ऑफ साइट कहते हैं इसको, सेंस ऑफ साइट इनकी अच्छी है कि ये हमसे फोर टाइम्स बेटर देख सकती हैं। कितना टाइम्स, फोर टाइम्स, यानी इंटू फोर, यानी हम जितना देख सकते हैं उससे चार गुना ज्यादा अच्छे से और ज्यादा दूरी से चीजों को देख सकती है। These birds can see things from a distance of eight meters. ये कहाँ से देख सकती हैं, एट मीटर्स की दूरी पर। क्या आप देख सकते हो? नहीं। आप कितना देख सकते हो कि जितना आपकी आंखें, हमें कोई बहुत दूर खड़ा होगा तो क्या हमें दिखेगा? नहीं, वो हमें ज़्यादा अच्छे से नहीं दिखेगा, पर ये एट मीटर्स की डिस्टेंस को देख सकती हैं। What we can see from a distance of two meters, और हम टू मीटर्स के डिस्टेंस से क्या देख सकते हैं? जब वो एट मीटर्स के डिस्टेंस तक, डिस्टेंस से सब कुछ देख सकती हैं, but what we can see from a distance of two meters. जैसे कि कोई बर्ड है, you know what is eight metre, इतना लंबा तो एक मीटर होता है, फिर इतनी ही लंबाई लंबाई पे दूर जाते जाते हमको दो आठ मीटर तक जाना है, और आठ मीटर तक की चीज़ों को ये बर्ड्स बहुत क्लियरली देख सकते हैं कि वो चीज़ क्या है, पर हम उतने क्लियरली नहीं देख सकते। हमें या तो ब्लर दिखेगा या फिर वो क्लियर दिखेगा, बट टू मीटर्स का ऐसा डिस्टेंस है जहाँ तक हमें दिख सकता है, वो ज़्यादा दूर का डिस्टेंस नहीं है। ठीक है, तो कौन सी कौन सी बर्ड्स होती हैं जिनकी आईज जो है बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, जिसे हम कहेंगे सेंस ऑफ साइट। ईगल हो गई, वल्चर्स हो गई, काइट्स हो गई, ये लोग बहुत दूर से देख सकते हैं। तभी हमने स्टार्टिंग ऑफ द chapter में, बिल्कुल स्टार्टिंग में चले जाओ, क्या पढ़ा था, कि एक बच्चा रोटी खा रहा था ग्राउंड में और एक ईगल आई और उसकी रोटी छीन के ले गई। कैसे? क्योंकि उसको दूर की चीज़ भी बहुत अच्छे से और क्लियरली दिख गई, तभी उसने वो आई और वो छीन के ले गई। ठीक है, तो नेक्स्ट क्या है? Can you guess from what distance can eagle in the sky see a roti on the ground? कितने डिस्टेंस से, वही वाली बात हो रही है यहाँ पे कि वो रोटी जो है ईगल ने कितने डिस्टेंस से छीनी होगी। तो आंसर है an eagle can see a roti on the ground from a distance of one and half kilometre to two kilometre. या तो वो वन किलोमीटर हो गए, हाफ किलोमीटर या टू किलोमीटर का डिस्टेंस होगा। हमें नहीं पता कि उसने कितनी दूरी से देखी, पर इतना तो होगा, या तो वन किलोमीटर होगा या तो वन एंड हाफ होगा या फिर टू किलोमीटर का डिस्टेंस होगा जहां से उस ईगल ने उस रोटी को देखा। तो कितनी दूर से देख लिया और आकर रोटी छीन कर ये ईगल जो थी ये ले गई। ये कौन सी वर्ड है? ईगल। ठीक है, क्लियर है? चलो इसके साथ हमारी आज की क्लास होती है ख़त्म। तो आप सभी जानते हैं कि Magnet Brains पर आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक बिल्कुल फ्री एजुकेशन क्वालिटी के साथ प्रोवाइड करवाई जाती है। इतना ही नहीं, Magnet Brains हिंदी पर आपको स्टेट बोर्ड भी पढ़ाया जाता है, जिसमें UP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board, MP board सब पढ़ाया जाएगा। इसके अलावा अगर नोट्स या बुक चाहिए तो ई बुक्स, E-Notes भी अवेलेबल हैं, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आज की क्लास में हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़ी बच्चों? आज की क्लास में हमने जो सेंस ऑफ साइट है वो पढ़ा है। सेंस ऑफ साइट में हमने बर्ड्स के बारे में पढ़ा कि उनकी आंखों के बारे में पढ़ा कि वो कितने डिस्टेंस से चीज़ों को देख सकती हैं। जैसे कुछ बर्ड्स होती हैं, ईगल हो गई, काइट्स हो गई, वल्चर हो गई, जो दूर से भी चीज़ों को अच्छे से देख लेती हैं। दूसरी चीज़ आज की क्लास में हमने ये पढ़ी कि अगर हम अपनी एक आंख को क्लोज कर लेते हैं, एक आई को क्लोज कर लेते हैं, तो हम क्या देख पाते हैं। दोनों आईज ओपन से हम ज़्यादा बड़ी चीज़ें, वाइडर चीज़ें, ज़्यादा बड़ा एरिया देख पाते हैं, और वन आई क्लोज कर ले तो हम उतना बड़ा एरिया नहीं देख पाते हैं। फिर हमें क्या करना पड़ता है, नेक मूव करना पड़ता है, जैसे बर्ड्स मूव करती हैं दूसरी चीज़ों को देखने के लिए, क्योंकि उनकी आईज कहाँ होती हैं, either side of the head, ठीक है, एक साइड पे होती हैं आईज, इसलिए वो भी ज़्यादा चीज़ों को जब देखना होता है तो क्या करते हैं, वो अपनी नेक को मूव करके देखते हैं। ठीक है, तो सेंस ऑफ साइट के बारे में भी काफ़ी चीज़ें पढ़ी है और भी चीज़ें थोड़ी बहुत हम पढ़ेंगे आगे के नेक्स्ट क्लास में। तो नेक्स्ट क्लास में बने रहने के लिए क्या करेंगे, आप अपने फ्रेंड्स को वीडियो शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, जिससे कि आपके फ्रेंड्स भी आपके साथ बैठकर पढ़ सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।